आज इस वीडियो पे हम लोग populating next right pointer in each node ये क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इस क्वेश्चन में बेसिकली आपको करना क्या है, इस पे आपको एक परफेक्ट बाइनरी ट्री मिला है। परफेक्ट बाइनरी ट्री का मतलब एक नोड है, इसके पास या तो दोनों चाइल्ड हैं या तो कोई भी चाइल्ड नहीं है, ठीक है। तो दोनों चाइल्ड होंगे अगर, तो ऐसा कुछ हो गया। इन दोनों के पास भी अब दोनों ही चाइल्ड होंगे या फिर कोई भी नहीं होगा, ठीक है। तो दोनों के पास दोनों चाइल्ड होंगे, राइट। इनके पास भी ये सेम सिनेरियो होगा, ठीक है। तो बेसिकली किसी भी चाइल्ड के पास दोनों चाइल्ड होते हैं या दोनों नहीं होते हैं, और इसमें जितने भी लीव्स हैं वो सभी सेम लेवल पे होते हैं, ठीक है। तो अगर ये सभी सेम लेवल पे है तो आप ऐसा बोल सकते हो कि ऊपर में जितने भी नोड्स का जगह था उन सभी जगह कोई ना कोई नोड है, कहीं पर भी वैकेंसी नहीं है, ठीक है। फॉर एग्जांपल ऐसा नहीं है कि यहाँ पर कुछ वैकेंसी हो जाए, ऐसा नहीं है, राइट। सो अगेन मुझे इसमें क्या करना है, देखो ये ट्री जो मिला है ना मुझे, इसमें सभी नोड्स के पास कुछ वैल्यू है, ए बी सी डी कुछ वैल्यू होगा जिससे हमारा मतलब नहीं है अभी कुछ भी। इसके साथ इसका लेफ्ट पॉइंटर, ये लेफ्ट साइड वाला नोड, राइट चाइल्ड, राइट वाला नोड, इसके साथ एक और फील्ड है नेक्स्ट, जो अभी सभी पे नल सेट है, ठीक है। मुझे क्या करना है, तो मुझे ना इसी नल फील्ड को बदलना है, किससे, तो इस नोड के पास जो नेक्स्ट फील्ड है वो इसके नेबर को करेगा पॉइंट, लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सल पे लेफ्ट टू राइट वाला नेबर, ठीक है। तो इसका नेबर ये हो जाएगा। अगेन ये नोड जो है अपने नेबर इसको पॉइंट करेगा, नेक्स्ट वाले पॉइंटर पे ये नोड इसको पॉइंट करेगा और ये नोड इसको पॉइंट करेगा। ऐसे ही आपको सिमिलरली सभी के लिए करना है, यहाँ पर भी ऐसा कुछ हो जाएगा, ठीक है। अब बात आता है कि यार जिसका नेक्स्ट पे कोई भी नहीं है, फॉर एग्जांपल ये सभी नोड जो बिल्कुल राइट वाले हैं हर लेवल के, तो इनके नेक्स्ट पे आप नल छोड़ दो, इनके लिए कोई भी काम करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये बाय डिफ़ॉल्ट नल है और काम करने के बाद भी नल ही होना है, ठीक है। इसमें आपको एक नल भी मिल सकता है इनपुट पे, जैसे ट्री रिप्रेजेंट करना होता तो नोड मिलता, नल भी आपको दिया जा सकता है, राइट। आपको सेम ट्री को ही मॉडिफाई करना है इस फॉर्म पे, नया ट्री नहीं बनाना, और फिर रिटर्न कर देना है, ठीक है। सो अभी आप इसे ट्राई करो सॉल्व करने को, ठीक है। तो अभी सॉल्व करते हैं। देखो इसे सॉल्व करने के लिए ना पहले एज्यूम कर लेते हैं कि यार मेरे ट्री पे कुछ लेवल्स तक काम हो चुका है, ठीक है। ये आइडिया बेसिकली इंसर्शन सॉर्ट से है। इंसर्शन सॉर्ट में हम बेसिकली क्या करते हैं, A B C D E F कुछ नंबर्स दिए गए हैं, तो मैं मान लेता हूँ कि यार अभी इतना पोर्शन सॉर्टेड है, सॉल्व्ड है। अब ए को इस पर ऐड करते हैं सॉल्व वाले पार्ट पे, राइट। तो इतना पार्ट सॉल्व है, अब बी को इस सॉल्व पार्ट में ऐड कर दो। इतना पार्ट सॉल्व है, डी को इस सॉल्व वाले पार्ट में ऐड कर दो, तो इतने तक का सॉल्व हो जाएगा, राइट। जिस सॉल्व वाले पार्ट को एक एक करके इंक्रीज करते हैं। इस ट्री में भी मैं मान लेता हूँ कि यार कुछ पोर्शन जो है ना वो सॉल्व है। बेसिकली इतना कुछ मान लो कि यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंटर लगा है, यहाँ पर नेक्स्ट लगा है, यहाँ भी नेक्स्ट और यहाँ भी नेक्स्ट लगा है, यहाँ पे नल, यहाँ पे नल है, राइट। क्या मैं इस डेटा इतने लेवल्स तक का काम हो चुका है तो क्या मैं इस लेवल का काम कर सकता हूँ? ऑफ कोर्स। कैसे? इस नोड पे हो, आपके लेफ्ट चाइल्ड के नेक्स्ट में कौन आएगा? तो आपका राइट चाइल्ड आएगा, राइट। लेफ्ट के नेक्स्ट पे राइट चाइल्ड आ गया। राइट के नेक्स्ट पे कौन आएगा? राइट के नेक्स्ट पे मेरे नेक्स्ट का लेफ्ट आएगा, करेक्ट। ये बंदा भी बन जाएगा फिर। सिमिलरली अब काम किसके लिए होगा? तो अब मैं काम मेरे नेक्स्ट के लिए होगा। अभी मैं इस नोड पे करंटली बात कर रहा हूँ, ठीक है, ये अपने नेक्स्ट पे चला जाएगा, राइट। अब अगेन ये नोड क्या करने वाला है, अगर मैं इसे मान लेता हूँ इसका नाम एन है, तो ये अपने लेफ्ट के नेक्स्ट पे अपने राइट को लगाएगा। N dot left dot next, left के नेक्स्ट पे एन डॉट राइट, राइट को लगा दिया, ठीक है। तो ये पॉइंटर आ गया। अब अपने राइट के नेक्स्ट पे नेक्स्ट के लेफ्ट को लगाएगा, तो N dot right dot left equals to N का नेक्स्ट इसी नेक्स्ट का लेफ्ट, नेक्स्ट डॉट लेफ्ट, ठीक है। तो ये बेसिकली काम कर जाएगा। ये काम मुझे अब अगेन कब तक करना है, तो मैंने यहाँ पर इसको लगाया, फिर नेक्स्ट पे चला गया, n equals to n dot next, ठीक है, इस पे मूव करके चला गया। पहला काम लेफ्ट के नेक्स्ट पे राइट को लगा दिया, फिर राइट के नेक्स्ट पे, राइट के यहाँ पर नेक्स्ट पे अपने नेक्स्ट का लेफ्ट लगा दिया, राइट, नेक्स्ट का लेफ्ट यहाँ पे, ये यहाँ पर नेक्स्ट है, ठीक है। तो अगेन आप आगे जाओगे, यहाँ पर पहुंच गए, लेफ्ट के नेक्स्ट पे राइट को लगाया, लेकिन यहाँ पर राइट के नेक्स्ट पे ना कोई नहीं आना चाहिए, ठीक है। पहला काम बिल्कुल करेक्ट था, पहला काम बिल्कुल करेक्ट था, इसके नेक्स्ट पे लगा दिया मैंने। दूसरा काम यहाँ पर गलत है, ठीक है, मेरे नेक्स्ट पे यहाँ पर कोई भी नहीं है, नल है। तो यहाँ पर बेसिकली एक और कंडीशन क्या हैंडल कर सकते हैं हम लोग कि यार अगर मेरा next equal equal to null है तो मुझे अब कोई काम करने की ज़रूरत नहीं है, राइट, और मेरे आगे भी नल ही पड़ा हुआ है, तो यहाँ पर से आप ये काम को रोक दो, ठीक है। तो ये बेसिकली इतना कोड जो है वो क्या कर देगा, तो वो एक लेवल का काम ना हैंडल कर देगा। आप यहाँ स्टार्ट करोगे तो आपके नीचे वाला लेवल पूरा पूरा बिल्ड हो जाएगा, ठीक है। फिर मुझे क्या करना है, जो इनिशियल बंदा था, सबसे पहला बंदा, उसके लेफ्ट पे जाओ और यहाँ पर से फिर काम शुरू कर दो। इसके भी चिल्ड्रंस होंगे यहाँ पे, राइट। तो ये भी फिर बन जाएँगे, ठीक है। तो बेसिकली अगर इनिशियल स्टेप देखो तो ये सभी पे इनिशियल काम करना है आपको, यहाँ से शुरू करना है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ से काम शुरू करोगे, इसका लेफ्ट लगाया, अगर मैं इस ट्री को ही ले जाऊँ यहाँ से, सबसे पहले यहाँ पर से काम शुरू हुआ, ठीक है, इन बंदों से काम शुरू होगा बेसिकली, राइट। इसने ये वाला पॉइंटर लगा दिया, इस पर नल कर दिया, अब मैं यहाँ पर आ गया इसके लेफ्ट पे। अब वापस यहाँ पर लाल वाला बंदा आया, इसने जोड़ा, इधर गया, इसने जोड़ा, इसने जोड़ा, इसने जोड़ा, अब लेफ्ट वाला फिर से लेफ्ट यहाँ पर आ गया, ब्लैक वाला नोड यहाँ पर आ गया, ठीक है। फिर ये क्या करेगा, अपने चिल्ड्रंस का फिर से काम करेगा, नेक्स्ट पे जोड़ा, नेक्स्ट पे जोड़ा, फिर इधर आ गया, नेक्स्ट पे जोड़ा, नेक्स्ट पे जोड़ा, फिर इधर आ गया, ठीक है। और इसको भी कब तक मुझे मूव करना है, जब तक जब तक बेसिकली यहाँ पर इसके पास लेफ्ट नोड नहीं है, ठीक है, लेफ्ट नोड नहीं है तो यहाँ पर काम को रोक दो, ठीक है। तो बेसिकली ये सारा काम तो हो जाएगा। इसके ऊपर मैं एक ब्लैक अगर मैं नोड बना दूं तो ये ब्लैक वाला नोड क्या है, बेसिकली स्टार्टिंग पॉइंट को बता रहा है, राइट। स्टार्टिंग पॉइंट को ये ब्लैक नोड बता रहा है। अब अगेन मुझे क्या करने की जरूरत है, तो सबसे पहले जो एन है ना वो ब्लैक के जितना होगा, ठीक है। और ये वाला काम जब कंप्लीट हो जाए, ये वाला काम बेसिकली एक कोई लूप में होगा, वाइल ट्रू कर सकते हो चाहो तो, क्योंकि ये फंक्शन जो है यहाँ पर रुक जाता है, ठीक है। ये हमें चलते रहेगा, यहाँ पर जाकर रुक जाएगा। जब ये काम कंप्लीट हो जाए तो एक लेवल का काम हो चुका है। आप ब्लैक को फिर उसके लेफ्ट पे शिफ्ट कर दो, black equals to black dot left, right, तो लेफ्ट पे चला जाएगा वो, ठीक है। और एक और केस जो रहता था नल वाला कंडीशन, तो बेसिकली हो सकता है कि आपको ब्लैक नल ही मिल जाए, राइट। तो ये पूरे काम को तो रिपीट करना ही है जब तक ब्लैक डॉट लेफ्ट इसका is not equals to null, और साथ में यहाँ पर ब्लैक भी नल नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो उसको ऑफकोर्स हमें पहले चेक करना पड़ेगा, राइट। तो इसको भी लिख लेते हैं, ठीक है। तो एक ब्लैक नोड बन गया जो करंटली रूट पे है, ठीक। यहाँ पर अगर आप देखो तो आपको रूट रिटर्न भी करना है, राइट। तो ये बंदा खुद ही होगा वो। आखिरी पे काम कंप्लीट हो तो यहाँ पर से रिटर्न रूट, मैंने इसी को कर देना है return. While black is not equals to null और साथ में black dot left is not equals to null, इतने तक काम होगा। अगेन अंदर क्या करेंगे, तो अंदर एक नया नोड बनेगा जो ब्लैक पे है करंटली, और हमेशा के लिए ये काम चलते रहेगा। क्या काम है अंदर पे, अपने लेफ्ट के नेक्स्ट पे राइट को लगाओ, ठीक है। तो N dot left dot next equals to N dot right.
ठीक है, इसके बाद अपने लेफ़्ट, अपने राइट के नेक्स्ट पे नेक्स्ट का लेफ़्ट, तो एन डॉट राइट के नेक्स्ट पे एन डॉट नेक्स्ट का लेफ़्ट, ठीक है, फिर n equals to n dot next, अगला काम हो जाएगा। इस पॉइंट पे अगर आगे याद हो तो यहाँ पर नेक्स्ट नल हो जाता है कभी कभी, राइट। तो अगर n dot next equal equal to null है तो यहाँ पर हम काम रोक देंगे, ठीक है। तो अभी ये कोड पूरा कंप्लीट है, इसको सबमिट करके देखते हैं। मैंने ब्लैक नोड को चेंज नहीं किया, black equals to black dot left, ठीक है, राइट। ये सभी टेस्ट से चल रहा है और बहुत सही चल रहा है। सो आई होप आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो। अगर सीखने को मिला है तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.